हलो दोस्तों नमस्कार आपकी बैठकर ऑफिशली तुक्तिन पर दोस्तों आज हम यह पर्स बचिया है और रिपीटर है कई बार की उचेंगे यह पर्शुपालक हमारे साथ है और रिपीटर हमारे साथ आसीज भाई है कानपूर से और आज यह डाइग्नोस कर रहे हैं कि यह बार बार कि बज़े से रिपीटर क्या बज़े है कि जो रिपीट हो रही है वार बार नॉर्मल उब्री का साइज क्या होता पूछे कि नों अभी तक आप क्या देख रहे हैं जोनों बज़ें सम लग रही है कुछ भी अंतर नहीं है तो अब ये कवीट पर आई पानी डाल पानी डाल लिये हैं दो हमखाला के से लिए बताओ उसम। इसमें आपको क्या छकात में और कैसे पता करें मां … और कैसे पता करेंगे तो इसने सिष्ट हो गहारा है तो इसस्ट कि आपको पैचान है सिष्ट में जो है ओवरी का साइज जो है कि यह और बड़ी बड़ी और जो बड़ी बड़ी होती है और आप देखिये तो बतारे को नॉर्मल है दो लो बाकी में एक बार देखूंगा हो सकता आप ने भी ड्राइग्डोस ने कर पाया हो लेकिन उससे पहले हम इसका डिश्चार्ज लेकर देख लेते हैं फो सकता है य तब से अब आई हीट पर बीच में आई है तो एक बार पास एक गाया वो रिपीटर थी अब गया बना गई अब कितने मेन गया बना गई च्छाटा महीन अलग गया है अच्छा पक्डी गाय है वो फिरीग में दोस्तों यह फिरीगी गया दो यह पकड़ देते हैं और रुक जाती है वो पकड़ लिए वच्छिया है और अब इसमें गन पास करेंगे और गन पास करके इसका डिस्चार्ज लेकर देखेंगे इसका जो डिस्चार्ज है वो कैसा है क्योंकि जो पशू बार बार रिपीट करता है उसके अंदर दो ही सिष्ट है या फिर उसके अंदर वच्चे दानी में कहीं ने कहीं थोड़ा बहुत इंफेक्शन है इंफेक्शन का कारण पशू ग्यावन नहीं रुकेगा सिष्ट रहेगी तो पशू पर हीट पर नहीं आएगा तो कंसीब नहीं करेगा ऐसी कंडिशन देती है रिपीटर पशू में बाकि अभी आसीज भाई कानपुर से हमारे पास आए हैं और इनकी समिश्चय है रिपीट बीडर पर काम करना और सिष्ट वगया जो इन में डाइग्नोस की जानकारी करना कौन सिष्ट होती है और किस सिष्ट में पशू की रक्षर क्या होते है तो वही अभी य कि अधरी अधरी आधर करने में थोड़ा सा दिक्कत तो आएगी और फास करेंगे इसके बाद हम जिशाज लेंगे और शाज से पता चलेगा यह पशू कंदर जो इसका इंटर इसका इंट्रस है कितनी सूजन है इतना ही समय लगता है गन पास करने में समय आप शाज लेके यई जो ह कि मोटाइब यह साय साइवल कौश गृम्ट गाएब ना देशी इनका ऊचत liksom शब्ला भूभाफ गयाता है फकुडब भ है अब इसका सिक्टार लेकलेके देख लोगे गन तो ठोपर पाएब अब इसका डिश्चार्ड लेकर निखिए कैसा डिश्चार्ड कर रही है कि इस के अंदर पर इंफ्ट्शन है यह देखो बई आसीज़ बाइट इन यह दिश्चार आपको दिख रहा नहीं है यह गन्दा इस्चार आज और यही रिजन है अगर वह दिश्चार्ज चेक नहीं करेंगे यह 10 वार रिपीट हो जाएगी लेकिन यह प्रॉब्लम नहीं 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 रूज़ी है अपने दोनों पर देख लिए दोनों समसाइट कि है तो फिस्ट पर भी आ रहा है लेकिन इसमें प्रोब्लम है वह इंफेक्शन ठीक हो जा जालेंगे जुकाए लिए पहले चोड़ी किशी नहीं इनके पास लाए इनके पास रहे हमने बाउंद लिए कर दिया रोग गई अभी आएगी चौतीवार तीसरी बार बहुआएगी दो बार ब्याद चुकी है एक बच्चा यह है और यह तीसरी वार ब्याएगी हमारे हाथ से गयाबन है और उसी किरम में यह भी पसूरी पिटर है यह बच्चिया भी कितान कि छोड़ देगा अगली वार एक वार मिं गयाबन रोखेंगे तो अवह मश्रीट्मेंट करें लिए तो यह निकाल दूलों तो यह दवार में ले लिए हुआ जाओ पर दस से बारे हम ने लिया है जो अ यह दबाई इसको यह कलर हो गया है कि एफ जो पर फिरी दो देले लेंगे हम उसे मिला है तो पिली हो जानी तो यह जब हो जाएगा दबाई का इसमें दिलाने के बाद मीग वजाना काजिए ठीक है यह प्रॉपर मैं चेक करूँगा एक बार मैं चेक जरू करूँगा कि ताकि यह पता चल जाए कि अब स्टार्टिंग में दिक्कत कर रही थी जहां से ओस होता है उसके बार इसमें कोई दिक्कत इसकी बच्चेदानी बढ़िया है लो तो इसमें डवाई डाल देते हैं दवाई आपको पता ही चल गई है और सबसे अच्छी वाद है कि यह आज और कल डालेंगे बस तीसे दिन दवाई जरूत नहीं पड़ेगे दो दिन में यह बिल्कुल फिट हो जाएगी और साथ पहले अबर डाली हिए यह दो बार डाली हो जाओ है लुज दो दिन दवाई पड़ती है दो दिन की दाएँ में दिल्कुल टॉलिया अब हम थोड़ा चे क्या कराएगे दवाई को इला देवीदिश स्हा चार्बा तब प्तर चल जाएगी त Auguri आपने यह देखी है और इस दूर अज़ा और को चेक करना बहुत जरूरी है अगा और बिसके नहीं कर पाऊंगे तो फिर दिक्तना है अब इसमें दोनों अब्री पकण में आ आगी हैं जोई दिक्तनी कि इस लिए अधिकर दोनों भी ठीक है तो तो फिर इस पर दोनों और चिक नी हो रही है झ। जैक दम इस बुड़ेटमेंट करता हैं कि इसके बाद आपव हडाइब किन्हें से लिए हम कई साहिस दवाईओं कसे बांकियाँ पाल शंचा इसके लिए हम कई साघ्स द्वाएं।осто Algun नगायों का। कि उसमें दसमेल बीटाडीन के साथ दसमेल ऑक्षी मिलाकर और इंटाइड कर देते हैं फिर जो हल्का-फल्का इंफेक्शन रहता है वह बिल्कुल ठीक हो जाता है अगर पशु के अंदर ज्यादा इंफेक्शन है तो बहुत सारी और दवाईयां मार्केट में हैं जो इंटा सब्सक्राइब परिक्शर करना है फिर इस बात का पता करना है कि जो फाटर यहाइस का निए कि पाट और दूसरा सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे तो हम रिपीटर पर बहुत अच्छा काम करते हैं तो ऐसे किस आपको बहुत मिलेंगे एक तो हमारे लोग पास टाइम नहीं है हम लोग जाएंगे सीमन डॉल कंगी क्या दिक्कश काम करते हैं दूसरी कमी फ़र्व अश्रीं प्रश्वक्राइब कि अधिक तो दोस्तों इस तरह से हम रिपीट स्टी आपको हर रोज देने का प्रियास करते जो लोग वारी वीडियो देखते हैं वीडियो देखके यहां को सीखें कि आगर हमें अएनिमल क्री में तो हमें बांजपन का और रिपीट वीडिंग बहुत खास का द्यान देरा पड़ेगा तभी हम एनिवल अस्वेंट्री पर काम कर पाएंगे पश्यों पर रख रखाओ या हो पश्युपालन इन पर अच्छे से काम कर पाएंगे तो ठीक है आगे बात करेंगे अगली वीडियो देखत सब्सक्राइब करें अच्छे लिए लाइक करें कमेंट करें सेर करें साथ ही वेल आइकन प्रेस करें ताकि इस तरह की जनकारी आप तक पहुंस्ती रहें बहुत बहुत धन्नवाद नमश्यूंद्ध